Hello everyone, welcome back to Shivi Studyship. हम पढ़ रहे हैं Medieval Indian History जिसे लिखा है Satish Chandra जी ने। आज का हमारा टॉपिक होने वाला है चैप्टर नंबर 7 में सक्सेसर्स ऑफ Firuz Shah Tughlaq. जैसे कि आप सब जानते हैं कि हम तुगलक डायनेस्टी को पढ़ रहे थे और तुगलक डायनेस्टी के जो फाउंडर थे वो गियासुद्दीन तुगलक थे। उसके बाद फिर टाइम पीरियड आता है मोहम्मद बिन तुगलक का और फिर आता है टाइम Firuz Shah Tughlaq का, जिसमें ऑलरेडी मैं आपको Firuz Shah Tughlaq के बारे में काफ़ी कुछ पढ़ा चुकी हूँ। इस वीडियो में हम देखेंगे जो Firuz Shah Tughlaq के बाद उनके जो सक्सेसर आते हैं उनका क्या रोल रहा रहता है, ठीक है, और किस तरह से इनके जो सक्सेसर्स थे वो इतने ज़्यादा स्ट्रांग नहीं थे और इन्हीं के टाइम पे एक अटैक होता है बाहर से जिसे तैमूर करता है, ठीक है, और उसी के चलते जो Delhi Sultanate होता है वो पूरी तरह से डिक्लाइन हो जाता है। तो आज उसके पीछे के हम सारे रीज़न को पढ़ेंगे कि हमारा पार्ट 6 होने वाला है इस चैप्टर का। वीडियो बहुत ही यूजफुल रहेगी, आप चाहे तो उसमें से नोट्स भी बना सकते हैं। तो चलिए अपने टॉपिक को हम स्टार्ट करते हैं। तो हमारा आज का टॉपिक है decline and the disintegration of the Delhi Sultanate, Firoz and his successor, ठीक है। तो यहाँ पर हमने देखा कि किस तरह से जो मोहम्मद तुगलक का टाइम था उस समय भी बहुत सारे रिबेलियंस चलते हैं और अलग-अलग जो एम्पायर है उसके अलग-अलग पार्ट में, डिफरेंट पार्ट्स में आपको ये जो विद्रोह है देखने के लिए मिलते हैं, ठीक है। कुछ इनको करने वाले इनके खुद के नॉबल्स होते हैं जो ये चाहते थे कि अब मोहम्मद तुगलक है या उसके बाद जो रूलर है वो बने या फिर उनके हिसाब से चूज़ किया जाए। In most cases Sultan has been able to suppress them with the help of central army and a band of loyal nobles, ठीक है। और ये जो केस होते हैं इनमें से बहुत सारे जो केस हैं उनको सुल्तान सप्रेस भी कर देते हैं अपनी आर्मी का यूज़ करके, क्योंकि सारे नॉबल्स ऐसा नहीं होता कि सारे जो नॉबल्स होते हैं वो डिसलॉयल होते हैं, कुछ जो नॉबल्स थे वो उनके लॉयल भी होते हैं। Muhammad Tughlaq difficulties were several, ठीक है। मोहम्मद तुगलक की जो यहाँ पर डिफिकल्टीज हैं वो बहुत अलग-अलग तरह की थी। इन बंगाल, इन माबार, मालाबार, तमिलनाडु, इन वरंगल, कंपली, अ, कर्नाटका, इन वेस्ट बंगाल, अवध, गुजरात, सिंध, ठीक है। तो ये सारे एरिया वो थे कि जहाँ पर जो रिबेलियन है वो चलते हैं। जब मोहम्मद बिन तुगलक पावर में आता है तो उसने जो मोहम्मद बिन तुगलक था वो किसी पे बहुत जल्दी से विश्वास नहीं करता था क्योंकि हर तरफ उसके दुश्मन थे। He dashed from one part of the country to the other to suppress the rebellion and war out his army. वो अगर कहीं भी कोई दंगे फसाद कुछ भी होते थे तो वो अपनी आर्मी को ना भेज के बल्कि उनके साथ हमेशा खुद जाता था, इस बात की श्योरिटी के लिए कि सही में वहाँ पर जो रिबेलियन हो रहे हैं उनको सप्रेस किया है या नहीं किया है। The rebellion in South India were the most serious. सबसे ज़्यादा जो सीरियस जो अटैक्स हो रहे थे, विद्रोह छिड़ रहे थे, वो सबसे ज़्यादा छिड़ रहे थे साउथ इंडिया में। Rebellion in these areas was organised by the local governor, और करने वाले कोई और नहीं बल्कि उन्हीं एरियाज में जो उनके खुद के अपॉइंट किए हुए लोकल गवर्नर्स थे वो, क्योंकि अभी तक तो वो वफादार अपने पहले वाले रूलर के थे। अब जैसे ही रूलर चेंज होता था तो यहाँ पर जो नए, जो पुराने जो गवर्नर होते थे वो अपने अपने एरिया में बोलते थे हम तो हो गए independent. The Sultan hurried to South India after some time plague broke out in the army, ठीक है। यहाँ पर वो साउथ इंडिया में चला तो जाता है लेकिन उसी बीच जो प्लग की बीमारी है वो फैल जाती है, जिसमें बहुत सारी जो उसकी आर्मी होती है वो मारी जाती है, इस बीमारी के चक्कर में वो आ जाती है। This was a blow from which Muhammad Tughlaq could not never recover, ठीक है। और इसी के चलते जो मोहम्मद बिन तुगलक था वो वापस से रिकवर नहीं करवाता है। Soon after the return of the Sultan from South India, there was another rebellion here and led by two brothers Harihar and Bukka.
ठीक है, तो यहाँ पर जैसे वो साउथ इंडिया से वापस आता है, फिर से वहाँ पर फिर विद्रोह हो जाते हैं, जो कुछ विद्रोह वो शांत कर करवाता भी है, मतलब है ना, फिर से वापस से छिड़ जाते हैं। और ये करने वाले कौन थे? ये दो भाई थे, हरिहर और बुक्का, ठीक है, जिन्होंने विजयनगर जो एम्पायर थी वो जो उसको स्टैब्लिश करेंगे। They set up a principality which gradually expanded and this was the Vijayanagar Empire which soon impressed the entire South. ठीक है, और ये हरिहर बुक्का से मैंने आपको बताया, ये वही लोग हैं जो विजय एम्पायर को स्टैब्लिश करेंगे और पूरे साउथ इंडिया को बहुत जल्दी अपना बना लेंगे। Further north in the Deccan, some foreigner nobles set up principality near Daulatabad which expanded into the Bahmani Empire. दूसरी तरफ दौलताबाद को हमने लास्ट लेक्चर में पढ़ा था कि इसे मोहम्मद बिन तुगलक ने अपनी कैपिटल बना लिया था। इसी के आसपास कुछ नोबल्स थे, उन्होंने बहमनी एम्पायर एक बना के खड़ा कर दिया। We shall trace the achievement of these two remarkable empire in a subsequent chapter. ये जो बहमनी किंगडम है और दूसरा विजयनगर एम्पायर, इनको हम अलग से सेपरेट लेक्चर में पढ़ेंगे क्योंकि दोनों की काफ़ी इंपॉर्टेंस है साउथ इंडिया को लेके। We shall trace the achievement of these, ये हो गया। Bengal also become independent with a great effort. Muhammad Tughlaq was able to quell the rebellion in Awadh, Gujarat and Sindh. Bengal तो इंडिपेंडेंट हो गया, लेकिन जो मोहम्मद तुगलक है वो अपने एफर्ट्स लगा के अवध को, गुजरात को और सिंध को वापस से जीत लेता है। While still in Sindh, Muhammad Tughlaq died and was succeeded by his cousin Firoz Shah Tughlaq. ठीक है, अब यहाँ पर सिंध के टाइम पे जो मोहम्मद तुगलक होता है उसकी डेथ हो जाती है और यहाँ उसको अब सक्सीड करेगा उसका खुद का कज़न जिसका नाम था फिरोज शाह तुगलक। ठीक है, अब यहाँ मोहम्मद बिन तुगलक की हो चुकी है डेथ। अब उसके बाद नया यहाँ पर रूलर कौन आया? सुल्तान Firoz Shah. Muhammad Tughlaq's policy has created deep discontent among the noble as well as in the army. देखिए जो मोहम्मद बिन तुगलक था, इसकी पॉलिसी से बहुत सारे जो नॉबल्स थे, बहुत सारे जो लोग थे इसकी आर्मी के, वो इससे बड़े मतलब बनती ही नहीं थी, क्योंकि ये यहाँ पर लोगों को मेरिट के आधार पर रखता था। ये नहीं था कोई चापलूसी या हेरिडेटरी, है ना, कि ये सोचिए कि मैं एक मुस्लिम हूँ तो मुस्लिम को ही रखूँगा, ऐसा नहीं था। इसलिए इसका जो मुस्लिम थियोलॉजियंस होते हैं, जो काजी वगैरह होते हैं, ठीक है, उनसे इसकी हमेशा क्लैश चलते रहते थे, क्योंकि वो चाहते थे सब कुछ जो शरिया के अकॉर्डिंग हो, मुस्लिम लॉ के अकॉर्डिंग हो, और ये ऐसा कभी करता नहीं था। ठीक है, तो इसलिए जो मोहम्मद बिन तुगलक है वो, अ, ये जो मौलवी वगैरह है, मतलब आपस में इनमें बिल्कुल भी बनती नहीं थी। Okay, Even when he was away from the capital for a long period, the administration in Delhi, the Punjab, other parts of the empire in North India continued to function normally. अब जैसे कि मैंने कहा कि ऐसा नहीं था कि जो सारे नॉवेल्स होते हैं वो डिसलॉयल होते हैं, बल्कि कुछ नॉवेल्स लॉयल भी होते हैं। तो यहाँ पर जब ये किसी भी रिबेलियन को दबाने के लिए, इसको सप्रेस करने के लिए कहीं बहुत दूर जाया करता था, तो इसके पीछे दिल्ली, पंजाब और इसके जो बाकी पार्ट्स थे एम्पायर का, वहाँ पर काफ़ी अच्छे से नॉर्मली फंक्शन परफॉर्म किए जाते थे इसके एम्पायर के अंदर है कि। तो वो कौन करते होंगे? जो उसके लिए लॉयल होते होंगे, वरना जो धोखेबाज है वो तो पीछे सब कुछ हथिया लेंगे। After his accession, Firoz Tughlaq was faced with the problem of preventing the imminent breakup of the Delhi Sultanate. अब जैसे ही Firuz Shah Tughlaq पावर में आता है, फिर से वही चीज़ें शुरू हो जाती हैं कि भाई कोई अपने आप को इंडिपेंडेंट करा, लड़ाई झगड़े लग गए। फिरोज शाह ने जो तुगलक है उसने सोचा मुझे करना है शांति से रूल, तो मैं तो सबसे बना के रखूँगा। इसने सबसे पहले क्या करा, जो नॉबल्स थे उनके साथ अच्छे से बना के रखा, ठीक है, आर्मी के साथ अच्छे से बना लिया, और जो काजी थे, मुस्लिम थियोलॉजियंस थे, उनके साथ भी अच्छे से बना लिया। इन सबको उसने दे दी पावर, ठीक है, कि ये पावर आपकी है, इसके चलते आप ये ये काम कर सकते हो।
Therefore made no attempt to reassert his authority over South India and the Deccan. और इसको पता था कि अगर ये साउथ इंडिया में ये डेक्कन की तरफ जाता है, ठीक है, अपने जो किले वगैरह या जो भी अगर साउथ इंडिया को कन्क्वायर करने जाता है तो ये हार जाएगा, तो अपनी एनर्जी वहाँ पर वेस्ट क्यों करनी, ठीक है, तो इसलिए ये वापस से साउथ इंडिया डेक्कन जाने की कभी सोचता ही नहीं है। He led two campaign into Bengal but was unsuccessful in both. दो कैंपेन चलाने की कोशिश भी करता है बंगाल की तरफ, लेकिन अनसक्सेसफुल हो जाता है। Bengal was thus lost to the Sultanate and even then the Sultanate continued to be large as was during the early year of the reign of Alauddin Khilji. अब यहाँ पर जो ये सल्तनत थी इसके हाथ से बंगाल भी चला गया, तो आप देख रहे हो कि काफ़ी छोटी होती जा रही है, लेकिन अभी ये इतनी छोटी भी नहीं हुई थी कि हम कहें कि बिल्कुल ख़त्म ही हो गई थी। अभी भी ये इतनी बड़ी थी जितनी कभी अलाउद्दीन खिलजी के टाइम पर थी, ठीक है, दिल्ली सल्तनत। अब यहाँ पर जो फिरोज़ होता है एक कैंपेन चलाता है, और ये कैंपेन किसके खिलाफ चलाता है, ये जजनगर, ये उड़ीसा में है, ठीक है, जजनगर रूलर होता है जो जजनगर का, उसके खिलाफ ये कैंपेन चलाता है। यहाँ पर टेम्पल्स वगैरह डिस्ट्रॉय करता है, ये प्लंडर करता है, क्योंकि वो पैसा कहीं से तो बनाना ही है, ठीक है। लेकिन उड़ीसा को एनेक्स करने की कोशिश नहीं करता कि मैं उ-, उड़ीसा पे अपना रोल करूँ, बस सब कुछ लूट पाट करके वहाँ से आ जाता है। उसके बाद दूसरा कैंपेन चलाता है ये कांगड़ा पंजाब हिल्स की तरफ, ठीक है, जो पंजाब हिली एरिया वहाँ पर। His longest campaign were to deal with the rebellion in Gujarat and Thatta. इसका जो सबसे लंबा जो कैंपेन चलता है वो चलता है गुजरात और थाटा में। Okay, although the rebellion were crushed and the army suffered great hardship due to loss it way in the Rann of Kutch. लेकिन जो इसको पहले जो जीत मिली गुजरात और थाटा में वो नहीं मिल पाई, बल्कि इसकी आर्मी को यहाँ पर बहुत बुरी तरह हराया गया रन ऑफ कच्छ में। Firoz was by no mean a distinguished military leader, but his reign was period of peace and of quiet development. ये जो हमने पढ़ा इन रिबेलियन के अलावा इसने ज़्यादा कहीं कुछ और नहीं कुछ करा, ठीक है, लड़ाई झगड़ा। अगर इसका टाइम देखें हम तो काफ़ी पीसफुल रहा है और क्वाइट डेवलपमेंट रही है। इसने कुछ अच्छे काम भी करे हैं, कुछ बुरे काम भी करे हैं। He decreed that whenever noble died his son should be allowed to succeed to his position. इसने कहा कि अगर किसी नोबल की डेथ हो जाती है तो उसके बाद उस नोबल का जो बेटा है उसको अलाउ किया जाएगा कि वो उसकी जगह बैठे। लेकिन मोहम्मद बिन तुगलक के टाइम पे तो ऐसा नहीं था। उसने तो ये कहा था कि भाई जो सही में काबिल होगा उसी को बैठाऊंगा, किसी के बेटे भाई भतीजे को नहीं बैठाऊंगा। लेकिन यहाँ पर इसने क्या कर दिया, हेरिडेटरी कर दिया। क्यों कर दिया? जिससे कि जो नोबल्स है वो उसके लिए लॉयल हो जाए। ये काम अभी तो सही चल रहे हैं, Firuz Shah Tughlaq के लिए तो लॉयल हो रहे हैं लोग, लेकिन इसकी जो आने वाले जो आगे इसके सक्सेसर रहेंगे उन पर ये चीज़ें पड़ेंगी भारी, ठीक है। और यहाँ पर इसने क्या कहा, including his iqta, if he had no son, his son-in-law and in the absence his slave. मतलब ये कहा कि अगर किसी नॉबल को कुछ हो जाता है तो उसके बाद उसका बेटा उस पोजीशन पे बैठ सकता है, अगर उसका बेटा नहीं है तो उसका दामाद, उसका सन इन लॉ बैठ सकता है, और अगर सन इन लॉ भी नहीं है तो उसका स्लेव बैठ सकता है, ठीक है। Firoz establish the practice of torturing nobles and their officials if any balance was found against them at the time of auditing the account of the iqta. Mohammad bin Tughlaq के टाइम पे क्या था, अगर कोई भी थोड़ी बहुत भी एकता वगैरह में कुछ भी झोल मोल कर दिया करता था तो उसको एक बहुत ही कड़ा पनिशमेंट मिलता था। लेकिन यहाँ पर इसने क्या करा कि इसने वो जितने भी टॉर्चर करने वाले जो पनिशमेंट थे, जो हार्श पनिशमेंट थे, उनको कर दिया बंद कि किसी भी नॉबल्स के साथ इतना हार्श पनिशमेंट उनको नहीं दिया जाएगा, ठीक है, अगर कुछ भी अकाउंट्स में अगर कुछ गड़बड़ भी मिलती है तो।
These steps pleased the nobles was major factor for the absence of rebellion. और इस चीज़ से फ़ायदा क्या हुआ, नोबल्स ने इसके खिलाफ विद्रोह वगैरह करना कर दिया बंद कि भाई हमारा रूलर तो बहुत अच्छा है, अगर हम थोड़ा बहुत हेर फेर कर भी देते हैं तब भी हमें कुछ नहीं कहता। ऐसे ही चलता रहता है। बस इसके जो थोड़े बहुत जो एक्सेप्शन हमने सामने देखने हैं वो गुजरात और थाटा, वहीं के रूलर्स के साथ इसकी नहीं बनती है। इसकी जो पॉलिसीज़ थी यही चलती रहती हैं, ठीक है, इस तरह की पॉलिसीज़ वगैरह बनाता रहता है, ये सब कुछ हेरिडेटरी कर देता है। It reduce the chance of competent man being recruited into the service outside a small circle. और इससे हुआ क्या कि इसके जो खुद के लोग थे, ठीक है, वही उस स्मॉल सर्कल में फिट, मतलब वो एक तरह से स्मॉल सर्कल क्यों बन गया, क्योंकि बाहर से जो लोग थे वो तो आ ही नहीं पा रहे थे, उन्हीं के भाई भतीजे वही सब उसी में घूम रहे थे, ठीक है। अ नैरो ऑलिगैर्की के मतलब वही कुछ गिने चुने लोग और उन्हीं की चले जा रही है। Firoz extended the principle of hereditary to the army as well. इसने ना केवल नोबिलिटी में हेरिडेटरी कर दिया बल्कि आर्मी में भी इसने ये बोल दिया कि अगर किसी सोल्जर को कुछ हो जाता है तो उसकी जगह उसके प्लेस पर उसका बेटा, उसका दामाद, ठीक है, या फिर उसका स्लेव जा सकता है, ठीक है। जो सोल्जर्स हैं उनको सैलरी इसने कैश में देनी बंद कर दी, कैश में सैलरी नहीं दी जाएगी, बल्कि क्या कर दिया, सबको विलेज में कुछ ना कुछ ज़मीन दे दी और वहाँ से जो रिवेन्यू इकट्ठा होगा वो आपकी सैलरी के तौर पर आपको दे दिया जाएगा। अब इससे हुआ क्या, भाई सोल्जर वो आर्मी में काम करेंगे या फिर गाँव जाके अपनी अपनी सैलरी रिवेन्यू के तौर पे फार्मर से इकट्ठा करेंगे, तो जो सोल्जर्स हैं उनका ध्यान तो बट गया। अब वो विलेज में जाते थे, अपनी सैलरी कलेक्ट करते थे लोगों से रिवेन्यू लेके, भाई रिवेन्यू दो। तो यहाँ पर सर्विस के बीच में और उनकी ये सैलरी के बीच में क्लैश हो गया, ठीक है। अब उसके लिए उन्हें क्या करना पड़ा, उन्होंने सोचा कि ऐसा ना करते हैं, मिडिल मैन रख लेते हैं कि वो जाके हमारी सैलरी गाँव से ले आया करेगा, लेकिन वो मिडिल मैन फ्री में कोई ना काम करेगा, उसको भी तो पैसे चाहिए। तो अब सोल्जर्स की जो सैलरी बनती थी असली में, उसमें से कुछ सैलरी तो ये मिडिल मैन को ही निकल जाती थी, है ना, और अगर ये खुद से जाए तो फिर आर्मी में कौन काम करेगा। तो इससे जो सोल्जर्स थे उनको कोई बहुत बड़ा कोई बेनिफिट नहीं मिलता है। The entire military administration became lax and soldiers were allowed to pass useless horse at the muster by bribing the clerk. अब देखिए मिलिट्री के अंदर भी जो रूल्स बहुत टाइट थे पहले, अब इसके टाइम पे वो जो रूल्स थे वो भी इतने स्ट्रिक्ट नहीं रहे। यहाँ पर जो मिलिट्री एडमिनिस्ट्रेशन में काम करने वाले जो लोग थे, सोल्जर्स थे, वो क्या करते थे, अच्छे घोड़ों को तो वो खुद से बेच दिया करते थे, ठीक है, महँगे दामों में, और आर्मी में जो थोड़े ठीक ठाक घोड़े होते थे, सस्ते होते थे, उनको वहाँ पर एडमिट कर दिया करते थे, ठीक है। और ये बात राजा को पता ही नहीं चल रही है। इससे नुकसान किसको होगा, जब कल को लड़ाई होगी तो वहाँ पर तो अच्छे घोड़े चाहिए होंगे, फिर ये जो घोड़े यहाँ पर जो यूजलेस घोड़े हैं वो वहाँ पर क्या करेंगे, वो तो हरा देंगे उसको, ठीक है, और अच्छे घोड़े ये बेच दिया करते। तो इस तरह से वहाँ पर ब्राइब चलने लगी। Firoz tried to win over the theologian by proclaiming that he was a true Muslim king. Firoz ने सोचा कि भाई आर्मी को, नोबल्स को तो जीत लिया, अब जो ये मुस्लिम थियोलॉजियन से इनका क्या करें, इनका भी तो विश्वास जीतना है। फिरोज ने साफ साफ बोल दिया, घोषणा कर दी कि मैं एक प्योर मुस्लिम किंग हूँ, ठीक है, और मैं ये चाहता हूँ कि जो मेरा स्टेट है वो एक इस्लामिक स्टेट की तरह बनकर रहे, ठीक है। Right from the time of the Iltutmish accession to the throne there was a tussle between the orthodox theologian and the sultan regarding the nature of the state and the policy to be adopted by the state toward the non Muslim. Iltutmish के टाइम से अब तक का टाइम ऐसा था कि कहीं ना कहीं जो थियोलॉजियंस थे उनकी ना सुल्तान के साथ बनती नहीं थी, क्योंकि जितने भी जो रूलर्स आते हैं, स्ट्रॉन्ग जो रूलर्स होते हैं, वो हमेशा यही चाहते हैं कि उनकी जो आर्मी है वो बहुत स्ट्रॉन्ग रहे, उनकी जो नॉबल्स है वो स्ट्रॉन्ग रहे, और उसके लिए उन्हें बाहर के लोगों को शामिल करना ही होता है। लेकिन यहाँ पर ये बात जो थियोलॉजियंस थे, मुस्लिम जो धर्मगुरु थे उनको ये बात बिल्कुल पसंद नहीं थी, लेकिन अब फिरोज शाह ने तो कर दिया ऐसा, तो फिरोज शाह से सब बड़े खुश रहते थे। As has been stated earlier, from the time of Iltutmish, especially under Alauddin and Muhammad bin Tughlaq. ये जो काम था ज़्यादा इस तरह का, ये अलाउद्दीन और मोहम्मद तुगलक ने बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्टली किया हुआ था। उन्होंने कभी ये नहीं कहा कि जो तुर्किश रूलर है सिर्फ उन्हीं को अलाउ किया जाएगा, उन्होंने ये कहा कि जो काबिल है उसी को अलाउ किया जाएगा, अगर वो तुर्किश रूलर है तो उसको किया जाएगा और कोई और है तो उसको किया जाएगा। They waged jihad against the Hindu ruler whenever it was convenient for them to do so. ये जो Firuz Shah Tughlaq था इसने काफ़ी बार जिहाद भी बोल दिया हिंदू रूलर्स के खिलाफ। ये तो एक तरह से हम ये बोल सकते हैं कि जो मुस्लिम थियोलॉजियंस थे उनके इशारों पे चलता था, उनको खुश करने के लिए कि ठीक है चलो जिहाद बोल देते हैं, मेरा क्या चाह रहा है। In order to keep the theologians satisfied, a number of them were appointed to high offices. In theologians को खुश करने के लिए, इन काजी या इन मुस्लिम धर्मगुरु को खुश करने के लिए उसने क्या करा, Firuz Shah Tughlaq ने इनको अपने कोर्ट में हाई पोस्ट पर अपॉइंट कर दिया। अब ये लोग जुडिशरी में भी इंटरफेयर करने लगे। अब तक तो सिर्फ भाई इनका क्या था, जो रिलीजियस मैटर्स है आप उन पर इंटरफेयर करोगे, अब लेकिन ये जो जुडिशरी है उसमें भी इंटरफेयर करने लग गए। एजुकेशनल सिस्टम, ठीक है, सब कुछ इन्हीं के हाथों में आ गया। Despite outer trapping and appearance, Firoz followed the policy of his predecessor in essential, and there is no reason to believe that he allowed the theologians to dictate the state policy. अब कहीं ना कहीं जो स्टेट की जो पॉलिसीज थी उनकी जो पावर है वो किसके हाथ में चले गई, इन धर्मगुरुओं के पास चली गई। But he gave a number of important concession to the theologians. He tried to ban practices which the orthodox theologians considered an un-Islamic. He prohi-, uh, prohibit the practice of Muslim women going out to worship at the grave of sant. यहाँ तक कि जो मुस्लिम वुमेन्स थी उनका भी जो इनकी धार्मिक जगहें होती हैं मुस्लिम्स की, वहाँ पर जाना बंद करवा दिया। ठीक है, इन सूफी संत ने कहा, जो ये संत है इन्होंने कहा कि ये नहीं जाएंगे वहाँ पर, जो ग्रेव्स होती है संत वगैरह की वहाँ पर वुमेन्स नहीं जाएंगे। तो फिरोज ने कहा ठीक है भाई, जैसा आप कह रहे हैं वैसे करते हैं, आज से जो मुस्लिम वुमेन है वो वहाँ पर नहीं जाएंगी। He persecuted a number of Muslim sects which were considered heretically by theologians, and it was during the time of Firoz that jihad became a separate text. एक अलग टेक्स्ट बन के आ गया जिहाज, ठीक है। Earlier it was a part of land revenue. Further refused to exempt the Brahman from the payment of jihad. ठीक है, अब तक ब्राह्मण्स को इससे अलग रखा था कि जो ब्राह्मण है वो जिहाज नहीं देंगे, जो टैक्स नहीं देंगे, लेकिन अब ब्राह्मण्स को भी बोला गया कि नहीं तुम भी दोगे, क्योंकि शरिया में ऐसा कहीं नहीं लिखा हुआ कि ब्राह्मण कोई टैक्स नहीं देंगे। Only women and children and disabled indigent who had no means of livelihood were exempt from it. इस टैक्स से सिर्फ उन लोगों को दूर रखा गया जैसे कि औरतें, बच्चे या फिर जो हैंडीकैप्ड लोग हैं या फिर जो कुछ कमा नहीं रहे हैं, ठीक है, कि आप नहीं दे सकते, बाकी जिसकी अगर कुछ कमाई हो रही है तो वो ज़रूर देगा। तो यहाँ पर जो ब्राह्मण थे उनको बड़ा बुरा लगा, है ना, including Muslim on the ground it was against the Sharia. ठीक है, जो मुस्लिम्स थे उन्होंने भी क्या कहा कि ये तो शरिया के खिलाफ है, ठीक है, कुछ ब्राह्मण ने तो कहा ही, साथ में कुछ मुस्लिम्स ने भी कहा। On the same ground, he even ordered that the beautiful wall painting in his palace be erased, and he patronized music and despite his orthodoxy was fond of wine. यहाँ तक कि कुछ जो, अ, चीज़ें जो उसकी दीवारों पे बनी हुई थी, जो शरिया में या जो मुस्लिम होते हैं उनमें उस चीज़ को बोलते हैं ना कि हराम माना जाता था, वो सब भी हटा दी गई। These narrow view of Firoz Tughlaq was certainly harmful. At the same time, Firoz Tughlaq was the first ruler who took stop, uh, steps to Hindu religious work translated from Sanskrit into Persian. कुछ काम इसने अच्छे भी करे, यहाँ पर इस बुक में इसके दोनों ही कामों के बारे में बताया हुआ है, इसके अच्छे काम भी और बुरे काम भी। अच्छे काम में पहला काम इसका ये है कि जो हिंदू रिलीजियस जो वर्क था, जो बुक्स थी, ठीक है, उसको इसने संस्कृत से पर्शियन में ट्रांसलेट करवाया, जिससे कि जो हिंदू आइडियाज़ हैं, ठीक है, उनको बाकी जो लोग हैं वो भी समझ सके। और हमारे जो अकाउंट्स थे वो म्यूजिक के ऊपर भी थे, मेडिसिन के ऊपर भी थे, मैथमेटिक्स के ऊपर भी थे, और ये सब संस्कृत में लिखे हुए थे। संस्कृत से सब इसने पर्शियन में करा दिए। Firoz also took a number of humanitarian measure, कुछ और अच्छे काम भी करे, जैसे कि इसने कहा कि किसी भी इंसान को, ठीक है, बहुत ही हार्श पनिशमेंट नहीं दी जाएगी, जैसे कि उसके हाथ कटवा दिए, उसके पैर कटवा दिए, उसकी नाक कटवा दी, इस तरह की जो पनिशमेंट है वो नहीं दिए जाएँगे। किसी ने अगर कुछ भी गलत काम करा है, थेफ्ट, कोई भी ऑफेंस करा है, तो आप उसको इतनी बिल्कुल मानवता को भूल के आपने बिल्कुल पनिशमेंट दोगे, ऐसे नहीं करोगे, ठीक है। जो पुअर्स थे उनके लिए हॉस्पिटल बनवाए फ्री में ट्रीटमेंट के लिए, ठीक है। जो अनएम्प्लॉयड पर्सन थे उनसे कहा, कोतवाल से कहा कि उनकी एक लिस्ट बनाई जाए। He provided, he provided dowries for the daughter of the poor people, जो गरीब लोग थे उनकी बेटियों की शादी कराई इसने, ओके। और ये सब वो इसलिए कर रहा था जिसलिए कि जो मुस्लिम्स थे उनकी जो फैमिलीज है, ठीक है, वो कुछ मुस्लिम परिवार ऐसे थे जैसे कि कभी-कभी होता है ना कि कुछ अकाल पड़ गया, कुछ हो गया, तो उनकी कंडीशन बड़ी ख़राब हो जाती थी। तो एक तरह से तो जो इसका मेन मोटिव यही था कि उन मुस्लिम फैमिलीज़ की जो हालत है उसको अच्छा करना। This again shows the limited nature of state in India during the medieval time. However, Firoz did emphasize that the state was not meant merely for awarding punishment and collecting tax, but, uh, but was a benevolent institution as well. Firoz Shah Tughlaq ने ये कहा कि स्टेट सिर्फ पनिशमेंट देने के लिए या टैक्स कलेक्ट करने के लिए नहीं होता, बल्कि अपने लोगों के लिए कुछ अच्छा काम करने के लिए भी होता है। In the context of the medieval time, the assertion of this principle of benevolence was a valuable one and Firoz des-, uh, deserves credit for it. ठीक है, तो इसके लिए हम फिरोज, जो Firuz Shah Tughlaq है उसकी हम थोड़ी तारीफ कर सकते हैं कि इसने मतलब बुरे काम भी किए, अच्छे भी किए, ठीक है। और अच्छे काम करने कहीं ना कहीं मेन मोटिव तो यही था कि जो मुस्लिम्स फैमिली है उनकी जो कंडीशन है वो ये अच्छी कर पाए, ठीक है। Firoz was keenly interested in the economic improvement of the country and he set up a large department of public work. इसने एक पब्लिक वर्क के लिए अलग से डिपार्टमेंट एस्टैब्लिश करा, ठीक है, और उसमें कुछ बिल्डिंग वगैरह बनवाई इसने। Firoz repair and dug a number of canals, बहुत सारे जो कैनाल्स वगैरह उनको रिपेयर करवाया, बनवाई। जो इसके टाइम पे सबसे लॉन्गेस्ट कैनाल थी वो थी 200 किलोमीटर बड़ी, ठीक है, और ये कहाँ से कहाँ तक थी, रिवर सतलुज से हंसी तक सबसे बड़ी थी। दूसरी कैनाल की बात करें तो वो यमुना रिवर पर थी। These and other canals पर mean for the irrigation purpose, और सबको जो भी कैनाल बनवाई जा रही थी उसका मेन पर्पस यही था, इरिगेशन के लिए, है ना। और जो बाकी जो जगहें हैं ऐसे टाउन जहाँ पर पानी की सुविधा नहीं है तो वहाँ पर पानी पहुँच सके। These towns are Hisar, Firoz Shah, Hisar जो हमारा अभी प्रेजेंट आपका हरियाणा में है, हिसार के नाम से बोलते हैं, ठीक है। फिरोजाबाद जो आपका मॉडर्न उत्तर प्रदेश में है। तो इन सब जगह पर इसने ये व्यवस्था कराई जिससे कि पानी वगैरह पहुँच सके।
दूसरा स्टेप क्या था, इकोनॉमिक एंड पॉलिटिकल स्टेबल करना चाहता था ये, ठीक है। इसने अपने ऑफिसर्स को क्या बोला, कुछ ऑर्डर्स दिए, they attack the place, they should select handsome and well born young boys. इसने कहा कि ऐसी जगह पे जाओ जहाँ पर हैंडसम और जो जहाँ पर जवान लड़के हों, ठीक है, इस तरह के जो यंग बॉयज़ हैं उनको लेकर आओ और मुझे क्या करना है, उनको स्लेव बना के रखना है, ठीक है। उस टाइम पे जो ये जितने भी ये उस समय सुल्तान थे ना, इनके लिए स्लेव्स की बहुत ज़रूरत समझते थे ये लोग अपने लिए। अब ये क्या करेंगे इनका <coughs> यहाँ पर <coughs> सॉरी, यहाँ पर स्लेव का मतलब ये नहीं था कि उनको नौकर बना के रखेंगे, ठीक है। ये क्या करते थे, ये अच्छे अच्छे जो ये लड़के हैं इनको लेकर आए और फिर इनको अपने तरीके से काम सिखाते थे, जो जिस काम में अच्छा है उसको उस काम में मास्टर बना दिया करते थे। तो Firoz gradually gathered about one lakh eighty thousand slave. तो इसके पास कितने लड़के आए, one lakh eighty thousand slaves आए। इसमें इसने सबको ट्रेनिंग दी और अलग अलग काम में दी, जैसे कि जो हैंडीक्राफ्ट में अच्छा है तो उसको हैंडीक्राफ्ट में दी, ठीक है, उनके लिए वर्कशॉप वगैरह अरेंज करी। और कुछ जो लोग अच्छे थे जिनमें सोल्जर बनने वाली क्वालिटी थी तो उनको सोल्जर बनने के लिए ट्रेन करा, उनको आर्मी में लिया गया, ठीक है, और कंप्लीटली लॉयल टू हिम। और हमेशा ये कोशिश की जाती थी कि जितने भी जो स्लेव्स हैं वो हमेशा लॉयल रहे सुल्तान के। The policy was not a new one, as we have seen the early Turkish Sultan in India had followed the practice of recruiting slaves. तो ये जो प्रैक्टिस थी कोई नई नहीं थी कि जो Firuz Shah Tughlaq ने स्टार्ट करी है, बल्कि जो पहले से सुल्तान थे स्लेव्स तो वो लोग लेते आ रहे थे। ओके, तो यहाँ पर जो ये स्लेव्स होते थे ये हमेशा अपने मास्टर के लिए बहुत ज़्यादा लॉयल होते थे, ठीक है। And they soon formed a separate interest group apart from the nobility. When Firoz died in 1388, administrative and the political problem which had to be faced after the death of every sultan came to the force. अब वो टाइम आ ही गया जब फिरोज की हो गई डेथ 1388 में, और फिर से एडमिनिस्ट्रेटिव पॉलिटिकल जो प्रॉब्लम्स थी वो फिर से सामने आने लगी, जैसे कि किसी भी सुल्तान की डेथ के बाद हमेशा से आई है। अब यहाँ पर फिर से स्ट्रगल शुरू हो गया पावर के लिए, किसके बीच में, सुल्तान के लिए और सुल्तान के बीच में और नॉबल्स के बीच में। नॉबल्स चाहते थे कि भाई हम रूल करें और सुल्तान जो की फैमिली में जो उसका बेटा वगैरह होता था वो चाहता था वो रूल करे। Local zamindar and rajas took advantage of the situation to assume air of independence. इस बीच में जो ज़मींदार होते थे और जो राजा होते थे छोटी मोटी जगह के, वो एक अपनी एडवांटेज लेना पसंद करते थे कि क्यों ना हम अपने आप को इंडिपेंडेंट कर दें इस सिचुएशन का फ़ायदा उठाते हुए। A new factor in this situation was the active intervention of the Firozi slaves and had attempt to put their own nominee on the throne. उधर जो स्लेव्स थे वो ये चाहते थे कि हम अपने खुद के, मतलब जितने भी स्लेव्स हैं उनमें से हम किसी एक को चूज़ करें, है ना, किसी एक को नॉमिनी बनाएँ और हम उसको थ्रोन पर बैठाएँ। क्योंकि जो ये सुल्तान होते थे ये सिर्फ अपने मालिक के लिए तो वफादार होते थे, पूरी तरह से लॉयल होते थे, लेकिन अपने मालिक के बच्चों के लिए ऐसा कुछ नहीं था, ठीक है ना, उनसे कोई मतलब नहीं है इनको। But one of his first step was to break up the power of the slaves, killing and imprisoning many of them and scattering the rest, ठीक है। अब यहाँ पर होता क्या है, सुल्तान महमूद, ठीक है, ये सुल्तान महमूद कोई और नहीं बल्कि Firuz Shah Tughlaq का बेटा होता है। यहाँ पर ये अपनी पोजीशन को स्टेबलाइज करने के लिए सबसे पहले क्या करता है, ये स्लेव्स की पावर को ब्रेक करता है, ठीक है, चाहे उनको मारना पड़े, जेल में भेजना पड़े, ठीक है। And neither he nor his successor Nasiruddin Muhammad who ruled 1394 to 1412, ठीक है। लेकिन इसके बाद फिर कौन आता है, नसरुद्दीन मोहम्मद आता है, थर्टीन हंड्रेड, अ, थर्टीन नाइन्टी फोर से लेके ये 1412 तक, इसके बीच का इसका टाइम पीरियड था।
अब यहाँ पर होता क्या है, जो एम्बिशियस नोबल्स थे उनको ये बात पचती नहीं है, ठीक है, वो तो भाई क्योंकि अभी तक क्या होता आ रहा था, नोबल्स की तो पावर भी बहुत बढ़ा दी थी Firuz Shah Tughlaq ने, साथ में उनको हेरिडेटरी बना दिया था। अब उनको सोचा कि नसरुद्दीन कल का आया हुआ बच्चा हम पे राज करेगा। Perhaps the most reason for the were the reforms of Firoz which had made the nobility too strong and the army inefficient. ठीक है, अब कहीं ना कहीं जो Firuz Shah Tughlaq ने अपने टाइम पे जो काम करे थे, नोबिलिटी को बड़ा स्ट्रॉन्ग कर दिया था Firuz Shah Tughlaq ने उनको पावर देके, अब वो यहाँ इसके जो सक्सेसर है उनको भुगतनी पड़ रही है। जो गवर्नर्स थे प्रोविंसेस के, उन्होंने अपने आप को इंडिपेंडेंट कर दिया, ठीक है। And gradually the Sultan of Delhi was confined virtually to a small area surrounding Delhi. अब यहाँ पर जो ये, ये जो तुगलक डायनेस्टी थी ये इतनी वीक पड़ गई थी, जो गवर्नर्स थे अलग अलग प्रोविंसेस के उन्होंने अपने आप को इंडिपेंडेंट करके वो सल्तनत से अलग हो गए कि अब जो तुगलक डायनेस्टी थी, ठीक है, जो दिल्ली सल्तनत थी वो इतनी छोटी हो गई थी कि वो सिर्फ दिल्ली के आसपास ही सिमट कर रह गई थी। जिस सल्तनत ने कभी साउथ इंडिया तक रूल करा था अब वो सिर्फ दिल्ली तक ही रह गई थी, ठीक है। The dominion of the lord of the universe extend from Delhi to Palam, ठीक है। तो अब ये सिर्फ दिल्ली से जो पालम, पालम विलेज है ना दिल्ली में ही, ठीक है ना, सिर्फ उतनी ही रह गई थी। The weakness of the Delhi Sultanate was made even worse by the Timur invasion of Delhi. और सबसे ज़्यादा दिल्ली सल्तनत की वीकनेस कब हमारे सामने आई, जब तैमूर का इन्वेजन हुआ, ठीक है, दिल्ली पर जब तैमूर ने अटैक करा। तैमूर कौन था, एक टर्क था, ठीक है, और इसने अपना खून का रिश्ता बताया किससे, चंगेज़ खान से। चंगेज़ खान, जबकि चंगेज़ कौन था, एक मंगोल था। लेकिन वही होता है कि अपना किसी पावरफुल अगर आप किसी फैमिली से नाम जोड़ देते हो तो लोग आपका जो, आपको देखने का जो नज़रिया होता है ना वो भी लोगों का चेंज हो जाता है कि भाई उस फैमिली से तो पक्का कुछ बात होगी इसमें। तो वैसे ही इसने चंगेज़ खान का नाम यूज़ किया and had started his career of conquest in 1370, और 1370 में अपना जो करियर है इसमें कॉन्क्वेस्ट में इसने स्टार्ट कर दिया था। Gradually brought under his rule the entire tract from Syria to Transoxania, from southern Russia to Indus, ठीक है। और आप देख रहे हो पूरा का पूरा ये सीरिया से ट्रांस ऑक्सेनिया, रशिया, इंडस सब कुछ जीत लिया इसने। अब बारी आती है इंडिया में। इंडिया में भी अच्छा खासा प्लंडर करा इसने। इसका मेन मोटिव यहाँ ये था कि पूरी दिल्ली सल्तनत को लूट ले, ठीक है। जो अब तक ये तुगलक डायनेस्टी में जो भी ये यहाँ पर जो वेल्थ इकट्ठा थी ना वो सारी अब किसके हाथ में चली गई, तैमूर के हाथ में चली गई। पूरी दिल्ली सल्तनत हो गई कोलैप्स, ठीक है। Timur's army mercilessly sacked and plundered the various town on the way to Delhi. मतलब तैमूर की आर्मी ने बहुत ही बुरी तरह से यहाँ एकदम दिल्ली को हम ये कहेंगे प्लंडर कर दिया। इसलिए तो जो तैमूर नाम है आपने सुना भी होगा, मूवी, अ, जो करीना कपूर है, ठीक है, उनके बेटे का नाम है तैमूर, इसीलिए पसंद नहीं किया जाता कि उस तैमूर, इस तैमूर की वजह से उस तैमूर को पसंद नहीं किया जाता, ठीक है। Timur then entered Delhi and sacked it without mercy. A large number of people, both Hindu and Muslim, as well as the women children, lost their life. ये अटैक इतना बुरा था कि इसमें हिंदू, मुस्लिम, बच्चे, बूढ़े सबने, मतलब बहुत सारे जो लोग थे वो मारे गए। तैमूर का जो इन्वेजन था, ठीक है, उसने ये बता दिया कि यहाँ अब इस टाइम पे हमारे देश की जो सरकार थी, जो तुगलक डायनेस्टी थी, वो कितनी कमज़ोर थी। पूरी सच्चाई आ गई आँखों के सामने। यहाँ पर जो वेल्थ थी, गोल्ड, सिल्वर, ज्वेलरी सब भारत से लूट कर तैमूर अपने साथ ले गया, ठीक है। और बहुत सारे जो इंडियन आर्टिशियंस थे उनको भी ले गया, such as mason, stone cutter, carpenter. जब से देखा यहाँ पर तो कुछ काफ़ी अच्छे लोग भी हैं, है ना, जो काफ़ी अच्छा काम जानते हैं, तो चलो भाई इनको भी वहीं लेके चलो।
Some of them helped in putting up many fine building in his capital. और उन जो आर्टिशियंस थे उनसे इसने वहाँ पर समरकंद में जहाँ पर ये रूल करता था वहाँ पर बहुत अच्छे अच्छे बिल्डिंग्स बनवाई। He had adopted a similar policy in a case of many Iranian towns he had captured, and but the direct political effect of Timur invasion of India was small. The invasion of Timur may however be regarded as mark the end of the phase strong rule by the Delhi Sultanate. कहीं ना कहीं तैमूर के इन्वेजन से एक चीज़ तो क्लियर हो गई कि अब जो दिल्ली सल्तनत थी जो सालों से रूल करती आ रही थी उसका पावर हो चुकी है ख़त्म, अब वो फेज गया उनका, ठीक है। The responsibility for the disintegration of the Delhi Sultanate can not be ascribe to any one ruler. अब यहाँ पर जो दिल्ली सल्तनत का जो डिसइंटीग्रेशन हुआ है ये आप किसी एक रूलर के ऊपर नहीं छोड़ सकते कि उस एक रूलर की गलती थी, ठीक है, क्योंकि हमने देखा है हर किसी से कुछ ना कुछ गलतियाँ होती हैं और एक टाइम पे आगे हर चीज़ खत्म हो ही जाती है। We have seen that there was some persistent problem during the medieval time such as the relation between the monarch and the noble. यहाँ पर अब जो मोनार्क थे, जो नोबल्स थे, उनके बीच की जो रिलेशनशिप थी वो अच्छी नहीं थी, सब एक दूसरे से गद्दारी किए जा रहे थे, उन्हीं में झगड़े लगे रहते थे, रूलर्स में, ज़मींदार में, ठीक है, उन सब में ही झगड़े लगे रहते थे अपने रीजन को लेके, जोग्राफिकल जो फैक्टर्स हैं उनको लेके। Individual ru-, ruler tried to cope with this problem, but none of them was in a position to effect fundamental changes in society to offset the perennial factor. Disintegration of the political fabric was thus just beneath the surface, and its weakness in the central administration set up a chain of events leading to political disintegration. क्योंकि यहाँ पर सिर्फ तैमूर ने, ने तो अभी अटैक किया था, लेकिन कहीं ना कहीं जो ब्रेकअप था इस एम्पायर का, ठीक है, वो तो पहले से होता आ रहा था। धीरे धीरे आपको सोचो साउथ इंडिया तक पूरा ये एम्पायर फैला हुआ था और धीरे धीरे कितना सा रह गया था, पालम तक रह गया था। अब ये इतना सा एम्पायर क्या ही कर लेगा, पहले से ही इसमें कितने सारे ब्रेकडाउन हो चुके हैं। Firoz was able to contain the chain reaction which had set in due to the overextension of the empire under Ghiyasuddin and Muhammad Tughlaq. He instituted a series of reform aimed at appeasing the nobles and the soldier, which weakened the central machinery of the administration we have seen. देखो, म-, Firuz Shah Tughlaq ने ये सोच के, अ, इनको पावर दी थी अपने नॉबल्स को, आर्मी वालों को, कि भाई आराम से रूल कर पाऊँगा, इनको खुश कर देता हूँ। लेकिन ये चीज़ बाद में मुसीबत बन गई किसके लिए, इसके खुद के जो सक्सेसर थे उनके लिए, क्योंकि अब ना नॉबल्स किसी के सुन रहे थे ना सोल्जर्स किसी के सुन रहे थे, पूरा जो सेंट्रल जो मशीनरी थी वो पूरी तरह से वीक हो चुकी थी। जो पीरियड था इस टाइम पे 1200 से 1400 तक का, यहाँ पर इंडिया के आपको कुछ न्यू फीचर्स देखने के लिए मिलेंगे, जैसे कि system of government, change in the life, condition of the people and the development of the art and architecture. This will be the subject of another chapter, ठीक है। तो अब ये जो नई चेंजेस आपको देखने के लिए, मतलब ये चेंजेस है, न्यू फीचर्स, ठीक है, 1200 से 1400 एडी के बीच में से गवर्नमेंट के बारे में, लोगों की लाइफ पे क्या असर पड़ता है। यहाँ पर तो हमने सिर्फ सल्तनत सल्तनत देख लिया। अब हमें देखिए चैप्टर 8 है ना, यहाँ पर हम देखेंगे कि दिल्ली सल्तनत के अंडर गवर्नमेंट, इकोनॉमिक और जो सोशल लाइफ थी लोगों की वो कैसे थी, ज़्यादातर जो कॉमन पीपल थे उनके बारे में पढ़ेंगे। यहाँ ये हमारा जो चैप्टर 7 है पूरी तरह से ख़त्म हो चुका है, काफ़ी लंबा चैप्टर था हमारा, ये 6 पार्ट्स में कंप्लीट हुआ है। बाकी आप अगर एक एक वीडियो को डेली देखेंगे तो चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा, ऐसी भी कोई बात नहीं है। एक दिन में अगर एक चैप्टर पढ़ाऊँगा तो आराम से दो, दो ढाई घंटे का लेक्चर बन जाएगा, वो भी नहीं देखा जाता। आप चाहे तो मेरा टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पर आपको सभी नोटिफिकेशन बिल्कुल टाइम पर मिलेंगे और एक सीरीज़ भी मिलेंगे। ये लेक्चर आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा, लाइक करना ना भूलना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। Thank you.